दो अप्रैल को पता लग गया था कि हमारे लोगों ने इनकी चूल्हें हिला दी थी तो इन्होंने समझौता कर लिया था। अगर ये फिर मन बनाते हों तो ये दो अप्रैल दोहराने में देर नहीं लगेगी और इस देश में क्रांति हो जाएगी। और क्रांति तो होना निश्चित है, क्योंकि जब संविधान खत्म होगा इस देश में, दिन की रात होगी, तो ये बहुजन समाज, इस देश का गरीब समाज चुप नहीं बैठेगा। राजनाथ जी, आपको मैं बताना चाहता हूँ, आप सर्वमान्य नेता हैं, देश के रक्षा मंत्री हैं, डिफेंस के हैं, तो आपको भी समझ होनी चाहिए कि जब ये आरक्षण ख़त्म करोगे आप सभी लोग, मैं आपका समर्थन करता हूँ, लेकिन इस देश में जाति व्यवस्था पहले ख़त्म कर दो। और आप लोग जब तक जाति व्यवस्था ख़त्म नहीं करोगे तब तक आरक्षण ख़त्म ये बहुजन समाज नहीं करने देगा आपको। क्यों कि आरक्षण ईबीएस में सुदामा कोटा के तहत सवर्ण लोगों ने 10 परसेंट, जिनकी आबादी 15 परसेंट है, उन्होंने 10 परसेंट लेकर के मौज मस्ती मार रहे हैं, मलाई चाट रहे हैं। और हम बहुजन समाज के लोग जिनकी आबादी पचासी परसेंट है, उनका रिजर्वेशन अभी 50 परसेंट नहीं हो पाया। जब पूरा रिजर्वेशन भी ना हो पाया तो आप उसको ख़त्म करने की बात क्यों करते हो? और आर्थिक आधार पर तो हमारे बहुजन समाज के लोगों के पास आज भी आर्थिक तंगी है। इसमें अभी भी नब्बे पचानवे परसेंट गरीब लोग हैं, बहुजन समाज के पाँच परसेंट लोगों के पास कुछ खुशहाली आई है। नब्बे पचानवे परसेंट जब गरीब हैं तो आप आर्थिक आधार पर कैसे कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो आप समझदारी से काम लीजिए और अगर मनमानी करोगे तो आपको मनमानी नहीं करने दी जाएगी।
नमस्कार, मैं ओमदेव। आज हम हैं नोएडा में, हमारे साथ हैं रामकिशोर बौद्ध जी। रामकिशोर बौद्ध जी रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। उन्होंने एक अखबार को इंटरव्यू दिया तो इंटरव्यू में कहा कि देश में जो आरक्षण व्यवस्था चल रही है वो धर्म और जाति के आधार पर ना होकर के आर्थिक आधार पर हो। उनके इस बयान को आप किस तरह देखते हैं? वो आरक्षण की जो मुखालफत कर रहे हैं धर्म और जात के आधार पर।
देखिए पत्रकार बंधु, हमारे देश में जब बाबा साहब गोलमेज कॉन्फ्रेंस करके इंग्लैंड से डबल वोट का अधिकार लेकर आए थे तो गांधी जी के पेट में दर्द हो गया था और वो ये कहते थे कि मैं अपनी आखिरी सांस तक इन अछूतों को किसी तरह की कोई अधिकार और सुविधा नहीं देना चाहता हूँ, मैं अपने प्राण तो दे सकता हूँ। और उन्होंने आमरण अनशन कर दिया था और आमरण अनशन इतना हो गया था कि उसमें उन्होंने अपने प्राण देने के लिए बैठ गए थे भूख हड़ताल पर। तो कस्तूरबा गांधी जी बाबा साहब के दिल्ली में अलीपुर 26 अलीपुर रोड पर आकर के झोली फैला दी थी और उन्होंने कहा था कि बाबा साहब आप ही हमारे सुहाग को बचा सकते हैं और नहीं तो गांधी जी के प्राण खतरे में हैं। और वहाँ से जहाँ से सरकार चल रही है ब्रिटिश इंडिया से, तो ब्रिटिश के लोग हमारे गांधी जी को जान से मार देंगे, फांसी पर लटका देंगे। तो बाबा साहब ने एक ही बात कही थी विचार करने के बाद कि मारने वाले से बचाने वाला बलवान होता है। तो बाबा साहब पूर्णतः मानवतावादी थे और युग पुरुष थे। तो बाबा साहब ने कहा कि मैं किसी कारण से हमारे मतभेद हो सकते हैं, लेकिन हमारे किसी विचार से गांधी जी के प्राण चले जाएं ऐसा मैं नहीं होने दूंगा। और बाबा साहब से जो 20 सितंबर 1930 को जो समझौता हुआ पूना पैक्ट के नाम से, तो एक वोट गंवाना पड़ा हमारे बहुजन समाज के लोगों को, और बाबा साहब भी उसमें निराश हुए। और वो उसी के तहत गांधी ने, नेहरू ने <clears throat> आरक्षण दिया और कुछ सीटें हमको सुरक्षित दी। वो सुरक्षित सीटों पर हमारे एस सी एस टी के लोग लड़ते हैं और आरक्षण की व्यवस्था चली आ रही है। और वो आरक्षण हमारे लोगों को नौकरियों में, हमारे लोगों को अपने पढ़ाई लिखाई में, हमारे लोगों को अपने काम धंधों में आरक्षण मिलता चला आ रहा है। उसको हमारे रक्षा मंत्री माननीय राजनाथ जी कहते हैं कि आर्थिक आधार पर आरक्षण होना चाहिए और ये बकाया आरक्षण खत्म होना चाहिए।
लेकिन रामकिशोर जी, बड़ा सवाल ये है कि हमारे देश में जो जातिवाद होता है वो जात के आधार पर होता है, न कि आर्थिक आधार पर होता है। किसी ब्राह्मण को कुएं से पानी पीने से नहीं रोका गया, घड़े से पानी पीने से नहीं, नहीं रोका गया, घोड़ी पर चढ़ने से नहीं रोका गया, मुंह सकने से नहीं रोका गया। लेकिन जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं या आदिवासी लोग हैं, उनके साथ में जो जात के आधार पर जो है बड़ा अत्याचार होता है, चाहे फूलन देवी का मामला हो, चाहे हाथरस का मामला हो, चाहे जो है इंद्र मेघवाल हो, जितेंद्र मेघवाल हो, इतना अत्याचार जो होता है हमारे देश में इन विमुक्त जातियों से, वो जाति के आधार पर होता है। अत्याचार तो ये सहन कर रहे हैं, आर्थिक आधार पर कहाँ उनके साथ जातिवाद होता है जो अपर कास्ट के लोग हैं, जो गरीब लोग कह रहे हैं कि गरीबों को आर्थिक आधार पर आरक्षण मिलना चाहिए।
जो गरीब की बात करते हैं वो गरीबी को जानते नहीं हैं। गरीबी होती क्या है? जैसे किसी के पैर में कांटा लग जाता है तो आधी रात को दर्द होता है, इसी तरीके से गरीब के बच्चे जब भूखे सोते हैं तो उन माता-पिता को आधी रात में दर्द होता है कि हमारे पास आज आटा दाल का पैसा नहीं था जो हम अपने बच्चों का भरण पोषण करके खाना खिला के इनको सुला देते। तो ये जो बात कह रहे हैं तो जाति के आधार पर गरीब ब्राह्मण के साथ कोई भेदभाव नहीं होता, सवर्ण तीनों में से किसी के साथ भेदभाव नहीं होता। भेदभाव होता है तो हम पचासी परसेंट के लोगों के साथ ही होता है, क्योंकि ये जातियां जो बनाई गई वो पुष्यमित्र शुंग ने बनाई हैं। ये जातियां हम लोगों ने नहीं बनाई हैं, ये जातियां हमारे ऊपर ज़बरदस्ती थोपी गई हैं। तो मैं तो पुनः कहना चाहता हूँ सभी आपके चैनल के माध्यम से, जो भी सत्ता में बैठे हुए शासक हैं, जो अपने को कहते हैं कि हम आ, बहुत बड़े धर्मात्मा हैं और राष्ट्रभक्त हैं, तो उन राष्ट्रभक्तों को और धर्मात्मा लोगों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि अब वो ज़माने तो लद गए जो आप पहले करते रहे हैं। आज का बहुजन कमज़ोर नहीं है और आप इसको कमज़ोर मत समझो। बहुजन जो है ताकतवर हो गया है।
वो तीन तरह के बल बाबा साहब ने बताए हैं, बुद्धि बल, जन बल और धन बल। भले ही हमारे लोगों के पास धन नहीं हो तो ज्ञान तो बहुत है, बुद्धि बहुत है, और उसके बाद संख्या में जन में हम कम नहीं है, हम पचासी परसेंट लोग हैं, हम ईंट से ईंट बजाना भी जानते हैं, चूल्हे भी हिलाना जानते हैं। तो आप पहले जाति को ख़त्म करिए। जो भी अन्याय अत्याचार होते हैं इस देश में वो जाति देखकर होते हैं। आप किसी ब्राह्मण के साथ नहीं करते, किसी दूसरे क्षत्रिय के साथ नहीं करते, आप वैश्य के साथ नहीं करते, तो आप तेली तमोली कोली अहिर गडरिया काशी किसान धोबी धानुक भंगी चमार इन्हीं के साथ क्यों करते हैं? तो इनको आप अछूत समझते हैं, और अछूत समझने का मतलब है इनको छुआ न जा सके, कमाई इनकी खाते, मंदिरों में पैसा यही देते दान में, तो इनका पैसा अछूत नहीं होता तो ये अछूत हो जाते हैं। पैसा अछूत क्यों? उससे आपके सारे काम चलते हैं। तो पैसा तो अछूत नहीं है, लेकिन ये आदमी अछूत हैं। इनको पानी पीने का अधिकार नहीं दिया आप लोगों ने, इनको संपत्ति का अधिकार नहीं दिया आप लोगों ने, इनको वोट का अधिकार नहीं दिया आप लोगों ने, इनको राजा बनने का अधिकार नहीं दिया आप लोगों ने। वो तो भला करो बाबा साहब का, जो आज इस देश का संविधान दिया, और बाबा साहब ने संविधान न दिया होता तो आज ये तो आपकी दया दृष्टि तो ये थी कि हमारा समाज कहीं झाड़ियों में पड़ा होता, बहुजन की कोई इसमें इज्जत नहीं होती। संविधान बराबरी का दर्जा दे रहा है, इसलिए हम आपसे टक्कर ले रहे हैं।
अनंत हेगड़े कहते हैं कि 400 सीट आ जाएँगी हमारी तो हम संविधान खत्म कर देंगे। राजनाथ जी कह रहे हैं कि आरक्षण जो है आर्थिक आधार पर होना चाहिए। मोदी जी कहते हैं कि हम जो ना तो आरक्षण को खत्म करेंगे ना संविधान को खत्म करेंगे। आखिर ये ऐसे दो तरफी बयान क्यों दे रहे हैं बीजेपी के लोग?
ये मोदी जी के ही बच्चे हैं, चाहे वो रक्षा मंत्री हों और चाहे वो सांसद अनंत हेगड़े हों, ये मोदी जी के बच्चे हैं। मोदी जी के मन में क्या चलता है, आरएसएस का प्लान है, और ये कहते हैं कि आरक्षण आर्थिक आधार पर होना चाहिए, तो आ, इसको आरक्षण को हम ख़त्म नहीं करेंगे। तो मोदी जी पहले कहते थे बाबा साहब अंबेडकर का दिया हुआ आरक्षण कभी ख़त्म नहीं होगा। दूसरे स्टेटमेंट में मोदी जी खुद कहते हैं कि मैं किसी भी तरह के आरक्षण से सहमत नहीं हूँ और किसी तरह का आरक्षण है तो मैं उसका विरोधी हूँ, और जो भी आरक्षण है मैं उसको तत्काल ख़त्म करूँगा। तो ये जो रक्षा मंत्री जी हैं और अनंत हेगड़े, ये सब उनके ही बच्चे हैं, आरएसएस की औलादें हैं और ये ईवीएम की औलादें हैं। तो ये तो अपना स्टेटमेंट इसलिए देते रहते हैं कि इससे देश की बहुजन डर जाए, गरीब जनता डर जाए और हमको सभी तरीके से सपोर्ट करके पुनः सरकार में बिठा दें और उसके बाद इनके ऊपर ही हम प्याज काटेंगे।
तो ये जो जो बयान आ रहे हैं संविधान को लेकर के, आरक्षण को लेकर के, तो जो बहुजन है, बहुत बड़ा समाज है, S C S T O B C, इन बातों से कुछ समझ करके क्या इस चुनाव में कुछ अपना वो मन बदलेगा, सही सरकार चुनेगा?
मन बदल गया है और ये बहुजन समाज हिमालय पहाड़ है और हिमालय पहाड़ की एक चोटी है जिसका नाम है माउंट एवरेस्ट, और वो माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर ऊंचाई पर है। तो उसके समान ये बहुजन समाज हिमालय पहाड़ के समान है इस देश में, इसका कोई बाल बांका नहीं कर सकता। अगर बाल बांका करेगा तो वो सही सलामत भी इस देश में नहीं रह सकता।
दो अप्रैल हुआ था पहले।
2 अप्रैल को पता लग गया था कि हमारे लोगों ने इनकी चूलें हिला दी थी, तो इन्होंने समझौता कर लिया था। अगर ये फिर मन बनाते हों तो ये 2 अप्रैल दोहराने में देर नहीं लगेगी और इस देश में क्रांति हो जाएगी। और क्रांति तो होना निश्चित है, क्योंकि जब संविधान खत्म होगा इस देश में, दिन की रात होगी, तो ये बहुजन समाज, इस देश का गरीब समाज चुप नहीं बैठेगा और आखिरी लड़ाई आखिर तक लड़ेगा, मरेगा और मारेगा।